दोस्तों, हमारी सीरीज चल रही है Peter Byrne की बुक shikari Sahib, और उसमें Jim Corbett की स्टोरी चल रही है तल्ला देश man Eater. पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि Jim Corbett तल्ला देश पहुंच गए थे और पहले ही दिन उन्हें एक किल की सूचना मिली थी और जब वो वहां पहुंचे तो गांव के 30 लोगों की पार्टी जो कि उस किल को ढूंढने के लिए गई थी, उन्हें मिले थे एक औरत के दांत। बाकी पूरा शरीर टाइगर्स खा गए थे और बाद में इन्हें 3 टाइगर्स एक ही जगह पर मिले। इन्होंने उनको गोली मार दी। 2 टाइगर तो मर गए, लेकिन एक टाइगर जो कि एक पेड़ में अटक गया था, वहां Jim Corbett ने गलती कर दी। उन्हें लगा ये टाइगर मर चुका है और वो रिलैक्स हो गए, खुशी मनाने लगे। और वो टाइगर था जिंदा, पेड़ के सहारे लटका था, धीरे धीरे खून रिस रहा था और वो टाइगर सरकना शुरू हो गया था। अब इसके आगे की कहानी देखते हैं। अब कॉर्बेट ने 3 गोलियां मारी और 3 टाइगर मर गए। कॉर्बेट को यकीन नहीं हो रहा था अपने भाग्य पे कि वो इतने भाग्यशाली कब से हो गए। और उसमें से उनको यह भी यकीन था कि इन 3 टाइगर्स को जिनको इन्होंने मारा है उनमें से ही एक है तल्ला देश man Eater. क्योंकि उस टाइम पर पहाड़ों पर बहुत ज्यादा टाइगर्स नहीं थे। इस इलाके में 3 टाइगर्स ऑपरेट कर रहे थे और यहीं पर हो रही थी बहुत सारी किलिंग्स। तो इतना तो तय था इनमें से ही एक है तल्ला देश man Eater. अब कॉर्बेट ने अंदाजा लगा लिया था कि इनमें से पक्का एक फीमेल है और 2 उसके बच्चे हैं कब्स, जो कि बड़े हो चुके हैं। क्योंकि टाइगर एक सॉलिटरी एनिमल होता है, वो सिर्फ मेटिंग के लिए दूसरे टाइगर के नजदीक आता है। अगर किसी इलाके में एक से ज्यादा टाइगर रह रहे हैं तो इसका मतलब है कि माँ है और उसके साथ बच्चे हैं। अब कॉर्बेट खुशी से सराबोर थे। वो उन 2 आदमियों से बात करने लगे जो अपने साथ शॉटगन लेके आए थे और जिन्हें कॉर्बेट ने पेड़ पर चढ़ा दिया था। उसके बाद वो डूंगर सिंह से भी बात करने लगे, लेकिन तभी वो टाइगर जो कि पेड़ से अटका हुआ था, जिसे आखिरी में गोली मारी थी, वो धीरे धीरे सरकने लगा। बाद में कॉर्बेट ने समराइज किया कि उसके सिर से धीरे धीरे खून रिस रहा था, तो जो उसका बैलेंस बना हुआ था पेड़ पे, एक साइड का वजन ज्यादा हो गया, क्योंकि जिस साइड से खून ज्यादा निकल गया वहां का वजन कम हो गया और इसलिए एक साइड झुक के वो सरकने लगा नीचे की तरफ। अब जो भी कारण हो, वो जानवर धीरे धीरे सरक के घास के स्लोप से जाने लगा और बाद में चट्टान के ऊपर से भी सरक गया।
अब जब वो सरकने लगा तो कॉर्बेट, जिन्होंने खुशी के मारे अपनी बंदूक साइड में रख दी थी, जल्दी से बंदूक उठाई, निशाना लगाया, गोली मारी, लेकिन शायद निशाना चूक गया। लेकिन टाइगर नीचे गिर गया और जोर से थड़ की आवाज आई, क्योंकि जब वो नीचे गिरा था उसकी आवाज कॉर्बेट ने भी आवाज सुनी, बाकी आदमियों ने भी सुनी। कॉर्बेट इस बात के लिए तो श्योर नहीं थे कि ये आखिरी गोली लगी कि नहीं लगी, लेकिन इस बात के लिए श्योर थे कि वो टाइगर तो मर चुका है। तो इसलिए कॉर्बेट ने अपनी सिगरेट कंप्लीट की और उसके बाद चल पड़े उस टाइगर को देखने के लिए कि जो कि खेत के पीछे गिरा था, क्योंकि वो टाइगर इन्हें नजर नहीं आ रहा था, बाकी के दो तो दिख रहे थे। अब उस टाइगर तक कॉर्बेट पहुंचते उसके पहले ही डूंगर सिंह चिल्लाया कि देखिए सर, टाइगर। कॉर्बेट को लगा कि शायद कोई चौथा टाइगर आ गया। इन्होंने राइफल घुमाई, लेकिन डूंगर सिंह ने पॉइंट आउट किया कि वो देखिए पहाड़ी की तरफ टाइगर जा रहा है। अब इनको समझ में आया कि शायद ये वही टाइगर है जो अभी पहाड़ी से नीचे गिरा है। अब कॉर्बेट को अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। सामने सौ गज की दूरी पर एक टाइग्रेस जा रही थी। वो बहुत ही धीमे चल रही थी और उसके कंधों पर खून के निशान थे। ये वही टाइग्रेस थी जो धड़ाम से नीचे गिरी थी। अब कॉर्बेट ने कुछ टहनियों के बीच से गिरते पड़ते निशाना लगाया। पहले उन्होंने इंतजार किया कि ये टाइग्रेस रुक जाए, वो रुकी, इन्होंने निशाना लगाया, लेकिन जहां निशाना लगा वहां से धूल उड़ी। टाइग्रेस ने थोड़ा नीचे देखा, फिर ऊपर, और वो चल पड़ी। कॉर्बेट ने कंक्लूजन निकाला कि इनका निशाना मिस हो गया है। अब कॉर्बेट ने सोचा एक गोली और मारता हूं, लेकिन देखा तो वो सिर्फ पांच गोलियां ही लाए थे। तीन गोलियां टाइगर को मार दी थी, एक वो गिरते हुए टाइगर को मार दी थी और एक अभी अभी मारी थी। अब कॉर्बेट अफसोस कर रहे थे कि जब वो टाइगर गिर रहा था तो वो फ्लाइंग शॉट मारने की क्या जरूरत थी। अब कॉर्बेट के आंखों के सामने man Eater चल के जा रही थी, लेकिन ये देखने के सिवा कुछ नहीं कर सकते थे क्योंकि पास में नहीं थी गोली। अब कॉर्बेट ने अगले दिन उन दो टाइगर की खाल उतारी जो कि कब्ज थे और उनका पेट खोल के देखा कि इसमें क्या है, तो उसमें केवल उस महिला के कुछ दांत मिले जिसे पिछले दिन टाइगर्स ने मारा था। टाइग्रेस और उसके दोनों बच्चों ने उस औरत के शरीर को पूरी तरह से खा लिया था। उसकी साड़ी में जो ब्लड लगा था उसके चक्कर में उन्होंने कपड़े और साड़ी भी खा ली थी। अब यहाँ पर पीटर बताते हैं कि इनके वाइट ग्रास प्लेन्स में जहां ये हंटिंग किया करते थे, 1999 की बात है, एक टाइग्रेस ने इनके कैंप के कुक को मार दिया था और उन्होंने भी यही काम किया था। उनके कुक के कपड़े भी टाइगर्स ने खा लिए। कपड़ों के कुछ टुकड़े उस जगह पर मिले थे जहां पर उसको मारकर खाया गया था और उन कपड़ों में भी जगह जगह छेद थे, यानी टाइगर्स के दांतों के। बाकी की कहानी इनकी बुक में है जो इन्होंने अलग से लिखी है।
दोपहर में कॉर्बेट उस जगह पर दोबारा गए जहां पर वो टाइग्रेस निकल कर चली गई थी। उन्होंने वो जगह देखी जहां पर वो रुकी थी और वो जगह भी देखी जहां पर वो जा रही थी, कुछ झाड़ियों का झुरमुट। थोड़ा टाइम वहां पर बिताकर कॉर्बेट शाम को अपने कैंप में आ गए। अब अगले दिन कॉर्बेट आदमियों को लेके उस टाइग्रेस को ढूंढने के लिए निकले। उन्होंने लोगों को बोल दिया था कि झाड़ियों में घुसना मत, पत्थर फेंक के देखना, अगर टाइग्रेस होगी तो दहाड़ेगी। अब अगर टाइग्रेस उन झाड़ियों के अंदर थी भी तो उसने बाहर आने से इनकार कर दिया, यानी कोई आवाज नहीं की। कॉर्बेट फिर चले गए अपने कैंप में। अब कॉर्बेट तीन दिन तक उस टाइग्रेस को ढूंढते रहे और इस टाइम तक उनका कान, जिसका कि पर्दा फट चुका था, उन्हें बहुत परेशान कर रहा था। अब उनके कान के अंदर जो फोड़ा हो गया था वो बहुत दर्द दे रहा था और लग रहा था कि वो फट जाएगा। अब इतनी ज्यादा स्वेलिंग आ चुकी थी इनके कान की तरफ से कि इनकी दाहिनी आंख सूजन की वजह से खुलनी बंद हो गई थी, यानी उससे दिखना ही बंद हो गया था। मुंह भी नहीं हिला पाते थे, कुछ खा भी नहीं पाते थे, सिर्फ ज्यादा दूध वाली चाय पी रहे थे और उसी पर जिंदा थे। एक दिन शाम को, वो 10 अप्रैल का दिन था, उनके कान के पर्दे का, उस फोड़े का प्रेशर इतना बढ़ गया कि उन्हें लगा कि अब ये फटने वाला है। और कॉर्बेट को लग रहा था कि वो अंदर की तरफ फटेगा, यानी कि इनके ब्रेन की तरफ, और दर्द बर्दाश्त के बाहर था। अब कॉर्बेट ने अपने आदमियों को बुलाया और बोले कि मैं जंगल जा रहा हूं, वहीं रहूंगा रात भर, अगर मैं सुबह ना लौटूं तो ये सामान पैक करना और नैनीताल चले जाना। अब सारे आदमी कुछ नहीं बोले, वो उनको देखते रहे। ज्यादातर लोगों को लग रहा था कि वो Jim Corbett को आखिरी बार देख रहे हैं। वो रात चांदनी रात थी और यही एक सेफ्टी थी कॉर्बेट के लिए, क्योंकि Jim Corbett बहुत ही शानदार शिकारी थे। वो चांदनी रात में भी वैसे ही गोली मार सकते थे जैसे दिन के उजाले में। अब इतने दर्द में वो उस इलाके को ढूंढ रहे थे जिस इलाके में भूखा man Eater आराम कर रहा हो। अब इन्होंने भूखा इसलिए बोला क्योंकि पिछले पांच दिनों से टाइगर ने कुछ नहीं खाया था, क्योंकि आखिरी शिकार उसने तब किया था जब Jim Corbett आए भी नहीं थे। थोड़ी देर में Jim Corbett को फ्रेश पग मार्क्स मिल गए टाइग्रेस के। उन्होंने उसे फॉलो किया। फॉलो करते करते एक ऐसे पेड़ के पास आ गए जिसमें बहुत सारे लंगूर आराम कर रहे थे। उस पेड़ के नीचे कॉर्बेट आराम करने के लिए बैठ गए, क्योंकि यह सुरक्षित तरीका था। उन्हें मालूम था कि अगर लंगूर टाइगर को देखेंगे तो अलार्म कॉल करेंगे और उससे कॉर्बेट भी सतर्क हो जाएंगे। अब कॉर्बेट अलर्ट हो गए, उतने ही अलर्ट जितना कि एक इंसान अलर्ट हो सकता है जब उसका सर दर्द की वजह से फट रहा हो। अब जैसे कि लंगूर ने भविष्यवाणी कर दी थी, थोड़ी ही देर में टाइग्रेस आ गई सामने।
Jim Corbett ने निशाना लिया। टाइग्रेस करीब सौ गज की दूरी पर थी, लेकिन Jim Corbett की जो स्थिति थी, जो इनका सिर और हाथ हिल रहे थे, इन्हें लगा कि वो ज़्यादा दूरी पर है। अब कॉर्बेट उस टाइग्रेस को देखते रहे और वो टाइग्रेस वहीं पर लेट गई आराम करने के लिए। वो टाइग्रेस करीब आधा घंटा तक वहीं लेटी रही और उसके बाद आगे को चल पड़ी। जब वो आगे चल पड़ी तो कॉर्बेट भी चलने लगे उसके पीछे पीछे, इस उम्मीद में कि उसके नज़दीक पहुंच जाए तो उसे गोली मारे। अब कॉर्बेट उसके पीछे चलते थे। जैसे ही वो नजरों से ओझल होती थी कॉर्बेट वहीं रुक जाते थे, क्योंकि उन्हें डर था कि वो रुक कर कॉर्बेट का इंतजार ना कर रही हो। और उसके बाद जब वो उन्हें दूर नजर आती थी तभी अपना कवर छोड़ के चलना शुरू करते थे। तभी वो टाइग्रेस एक रवीन में उतर गई। अब कॉर्बेट धीरे धीरे झुकते हुए, दौड़ते हुए आगे बढ़े, अपने आप को नीचे रखते हुए, इस उम्मीद में कि ये टाइग्रेस के नज़दीक पहुंच जाए और उसे गोली मारे। अब क्योंकि कॉर्बेट झुक के चल रहे थे, उससे उनके कान का प्रेशर, वो जो फोड़ा था, पूरा सिर में आ गया। अब उन्हें लगा वो बेहोश होने वाले हैं। कॉर्बेट ने सामने देखा एक बांज का पेड़ था जिसमें बैठने लायक जगह थी। एक ब्रांच में कॉर्बेट ने अपनी राइफल टिकाई और करीब दस फीट की हाइट पर जाकर बैठ गए। वो ब्रांच ठीक ठाक बैठने लायक थी। अपनी बाह मोड़ ली और घुटनों पे सिर रख दिया। अब जब उन्होंने सिर नीचे रखा तो उनका फोड़ा फट गया। उनकी नाक और कान से पस बाहर आने लगा। लेकिन अच्छा ये हुआ कि जैसा कि वो सोच रहे थे कि उनका ब्रेन भी फट जाएगा, ऐसा कुछ नहीं हुआ। अब कॉर्बेट ने इस बीमारी के टाइम को बैड टाइम लिखा है, हालांकि ये बैड टाइम से बहुत ज़्यादा था। अब जो कॉर्बेट की मेडिकल कंडीशन थी, इस कंडीशन में उन्हें हॉस्पिटल में होना चाहिए था, पलंग पर लेटे हुए। लेकिन Jim Corbett थे जंगल के अंदर चांदनी रात में एक man Eater को ढूंढते हुए बैठे थे एक पेड़ के ऊपर। अब कॉर्बेट ने ऐसा क्यों किया, वो ऐसी कंडीशन में जंगल में क्यों आए, एग्जैक्टली तो कोई नहीं बता सकता। लेकिन पीटर का कहना है कि उनका यह मानना है कॉर्बेट अपनी फैमिली पर बर्डन नहीं बनना चाहते थे, और वो इसीलिए क्योंकि उनकी सिस्टर्स उनको लेके परेशान थीं, इसलिए वो जंगल में आ गए थे। अगर उनके कान के फोड़े से उनकी मृत्यु हो तो जंगल में हो, डिग्निटी के साथ हो और बिना किसी को परेशान किए हो। कॉर्बेट रात भर उस पेड़ पर बैठे रहे जिसमें कि बना हुआ था नेचुरल मचान। सुबह उतरे, थके हुए थे, सौ प्रतिशत बेहतर फील कर रहे थे। कॉर्बेट वहां से निकल के अपने कैंप में पहुंचे और उनके वफादार गढ़वाली साथी, जिन्हें कि गांव के मुखिया ने सुरक्षित मकान दिया हुआ था, मकान में नहीं थे, कैंप में बैठे थे और कॉर्बेट का इंतजार कर रहे थे, जंगल की तरफ देख रहे थे। अब उन लोगों ने कॉर्बेट के लिए चाय पेश की। उन्होंने रात भर से पानी उबलने के लिए चढ़ा रखा था। कॉर्बेट ने चाय पी और अपने कैंप के अंदर चले गए। अब कॉर्बेट घंटों सोते रहे जब तक लोगों की आवाजों से उनकी नींद नहीं टूट गई। अब किसी के बात करने की आवाज आ रही थी कि उसकी बकरियां मर रही है, कौन मार रहा है, वो जानना चाहता था। अब कॉर्बेट को बताया गया कि जब कॉर्बेट सो रहे थे, पास से ही टाइगर निकल गया है और गांव में छह बकरियां मार दी हैं, गांव जो कि नजदीक में ही है। अब पीटर बताते हैं कि कॉर्बेट ने उस दिन कुछ अजीब सा देखा कि man Eater ने कुछ अजीब किया जो कि जनरली वो करते नहीं है। उसने गांव का चक्कर काटा और गांव के अंदर चली गई आदमी का शिकार ढूंढने के लिए। अब शायद उसने भूख की वजह से ऐसा किया क्योंकि वो छह दिन से भूखी थी। अब पीटर अंदाजा लगा रहे हैं कि कॉर्बेट के वफादार साथियों ने पूरी रात आग जला के रखी होगी और कैंप के पास ही बैठे होंगे, नहीं तो टाइग्रेस उनमें से किसी एक को जरूर पकड़ लेती। लेकिन तल्ला देश man Eater जो गांव में गया, ये टाइगर का बिहेवियर नहीं है और इसीलिए कहा जाता है कि टाइगर कब क्या करेगा किसी को नहीं पता, पता है तो सिर्फ टाइगर को। अब जब भीड़ में कॉर्बेट ने देखा कि डूंगर सिंह भी खड़ा है, तो कॉर्बेट ने डूंगर सिंह से पूछा कि क्या तुम्हें मालूम है टाइगर ने ये कहां पर किया? डूंगर सिंह ने हाँ में जवाब दिया। तो कॉर्बेट ने अपनी राइफल उठाई और बोले चलो। कॉर्बेट ने man Eater के बड़े कब्स को मार दिया था, मां को इंजर्ड कर दिया था उस पहाड़ के जोड़ पर जिसके दोनों तरफ वैली है। अब डूंगर सिंह ने बताया कि बकरियों को उस वैली में मारा गया है जो कि पश्चिम दिशा की तरफ है, यानी कि लध्या रिवर की तरफ। अब कॉर्बेट बकरियों वाले ट्रैक पर चलते गए। थोड़ा आगे एक खोखली सी जगह थी और वहां पर तीन बकरियां मरी थी। अब डूंगर सिंह ने बताया कि टाइग्रेस ने छह बकरियां मारी थी, लेकिन गांव वाले जो अपनी जान बचाकर भाग रहे थे उन्होंने तीन बकरियां उठा ली थी और अपने साथ ले गए थे। अब कॉर्बेट डूंगर सिंह के साथ उस जगह पर रुके और जगह का सर्वे करने लगे। तभी एक खलीज फीजेंट ने अलार्म कॉल करी। अब खलीज फीजेंट टाइगर को देख के जरूर कॉल करता है। अब कॉर्बेट ने डूंगर सिंह से बोला कि जरा ध्यान से कंसंट्रेट करो कि यह कॉल किस तरफ से आ रही है, क्योंकि कॉर्बेट अभी भी एक कान से सुन नहीं पा रहे थे और किसी भी जगह को पिन पॉइंट करने के लिए दोनों कानों से सुनना बहुत जरूरी है। दोस्तों, यहां पर एक चीज मैं बता दूं, हमारे या किसी भी दूसरे जानवर, बर्ड्स, सबके दोनों कान एक साथ सुनते हैं। आवाज इधर से आती, इधर से आती, दोनों कान सुन लेते हैं। लेकिन एक पक्षी है जो कि उल्लू है। उल्लू के दोनों कान अलग-अलग चीजें सुनते हैं, अलग-अलग टाइम पर सुनते हैं। उसके कान इस एंगल में बने होते हैं कि अगर एक आवाज आती है तो एक बार सुनाई देती है और उसके कुछ समय के बाद दोबारा सुनाई देती है। यानी अगर एक चुटकी हमने बजाई तो वो चुटकी एक बार सुनेगी और एक बार फिर सुनाई देगी दोनों कान से। उससे उल्लू एक्यूरेट जगह पता लगा लेता है कि वो आवाज कहां से आई है और ठीक उसी जगह पे हमला करता है। अब कॉर्बेट ने डूंगर सिंह से कहा कि तुम अपने घर चले जाओ गांव में। अब जब डूंगर सिंह चला गया तो कॉर्बेट सूटेबल पेड़ ढूंढने लगे और तभी कॉल होने लगी तो वो समझ गए थे कि टाइग्रेस वापस आ रही है, वो बहुत ज्यादा भूखी है। जिस वक्त उसने बकरियां मारी वो चली तो गई क्योंकि चरवाहे चिल्ला रहे थे, लेकिन अब जब शांति हो गई है तो टाइग्रेस वापस आ रही है। लेकिन कोई सूटेबल पेड़ मिल ही नहीं रहा था। आसपास जितने पेड़ थे वो चीड़ के पेड़ थे, सीधे सीधे, जिनमें कवर नहीं होता, जिनमें टाइग्रेस उन्हें देख भी लेती। दिन में थे, राइफल साथ थी, किसी बात का खतरा नहीं था। जरा सी हरकत होती कॉर्बेट गोली मार देते, लेकिन उन्हें पता था दिन के बाद रात भी होगी और रात में ऐसे खुले में बैठना सुरक्षित नहीं था। तभी कॉर्बेट को दिखी दो रॉक्स। अब जहां बकरी पड़ी थी वो भी जगह नहीं दिख रही थी, तो कॉर्बेट ने जब उस जगह का सर्वे किया तो उन्होंने पाया कि अगर ये छोटी रॉक पे बैठ जाए, बड़ी रॉक एक शेल्टर का काम करेगी और इनकी आधी से ज्यादा बॉडी उसके पीछे छिप जाएगी। अभी वो पोजीशन ले ही रहे थे तभी दो हिमालयन ब्लू मैगपाई वहां पर आ गए। अब वो ब्लू मैगपाई बकरी को देख के उसे खाने लगे। तभी वहां पर किंग वल्चर भी आ गया। कॉर्बेट का कहना है किंग वल्चर वो वल्चर होता है जो पहाड़ी गिद्धों में सबसे पहले किसी मरे हुए जानवर को स्पॉट करता है। उसका रीजन है किंग वल्चर साइज में छोटा होता है, बाकी गिद्ध ज्यादा बड़े होते हैं, और क्योंकि ये छोटा है अगर ये पहले नहीं पहुंचेगा तो भूखा ही रह जाएगा, क्योंकि जब बड़े पक्षी आ जाएंगे तो इसे हटना पड़ेगा। यहां पर कॉर्बेट ने एक लोक कथा नहीं बताई। तराई एरिया के लोग इसे राजगिद्ध बोलते हैं, वही जो किंग वल्चर होता है उसका हिंदी वर्जन। अब जब उन लोगों से बोला जाता है कि आप इसे राजगिद्ध क्यों बोलते हो, तो वो जवाब देते हैं कि ये राजा ही है। अगर ये मरे हुए शिकार पर आने में लेट हो जाता है तो बाकी सारे जानवर और गिद्ध इसके लिए रास्ता छोड़ देते हैं। अगर जैकल भी शिकार खा रहा है तो इसके लिए रास्ता छोड़ के हट जाता है। लेकिन पीटर बोलते हैं ये सिर्फ मान्यता है, सच्चाई ऐसी नहीं है। अब जब उस शिकार पर मैगपाई आ गई तो कॉर्बेट खुश हुए, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर कॉर्बेट चूक गए तो चूक गए, मैगपाई नहीं चूकेगी। जब टाइग्रेस आएगी तो उसकी सूचना जरूर देगी। अब मैगपाई आराम से खाते रहे, तभी एक खलीज फीजेंट ने अलार्म कॉल दी और जब उसने अलार्म कॉल दी मैगपाई फौरन वहां से उड़ गए। अब जैसे ही मैगपाई उड़े, मौसम खराब हो गया, काली घटा छा गई। अब जैसे ही मौसम चेंज हुआ, कॉर्बेट ने दूर से आती हुई टाइग्रेस देख ली, जो कि चीड़ के पेड़ों की तरफ से आ रही थी। अब टाइग्रेस 20 फीट ऊंची जगह से आ रही थी, कॉर्बेट से करीब 60 गज की दूरी पर थी और जहां से टाइग्रेस आ रही थी वो इनका सिर और कंधे देख सकती थी। अब जब टाइग्रेस बैठ गई तो ये गोली मार सकते थे, लेकिन एक पाइन का ट्री उसको पूरी तरह से देखने नहीं दे रहा था। सिर्फ टाइग्रेस का सिर नजर आ रहा था। 60 गज की दूरी ज्यादा थी, छोटा सा निशाना लेने के लिए। कॉर्बेट ने इंतजार करना बेहतर समझा। थोड़ी देर में टाइग्रेस उठी, फिर आने लगी बकरियों की तरफ। अब कॉर्बेट से ज्यादा इंतजार नहीं हुआ, उन्होंने उसके हार्ट की तरफ निशाना लिया और दबा दिया ट्रिगर। अब जैसे ही गोली चली, थोड़ा सा आगे को छलांग मारी टाइग्रेस ने, बकरियों की तरफ आई और नजरों से ओझल हो गई। अब उस जगह से धूल का गुबार उड़ा था तो कॉर्बेट को लगा, लगता है आज फिर चूक गया। लेकिन फौरन कॉर्बेट उठ के खड़े हो गए। मनी मन अफसोस जरूर कर रहे थे कि इतना शानदार, इतना इजी शॉट था, चूक कैसे गया। फिर वो दौड़ पड़े उस तरफ जहां गई थी टाइग्रेस। कॉर्बेट काफी देर तक दौड़ते रहे और उन्हें एक घोराल की अलार्म कॉल सुनाई दी तो वो रुक गए और उस जगह का अंदाजा लगाने लगे जहां से कॉल आ रही है। अब जब कॉर्बेट टाइग्रेस को ढूंढ रहे थे तो उसी पहाड़ी पर लोग खड़े होकर चिल्ला रहे थे और उंगली से इशारा कर रहे थे। अब कॉर्बेट को अंदाजा लग गया था कि इन लोगों ने टाइग्रेस को देख लिया है। अब कॉर्बेट आगे बढ़ने लगे, तभी उन्हें बहुत सारा खून मिला जो कि फ्रेश खून था। कॉर्बेट समझ गए ये टाइग्रेस का ही है। अब खून के धब्बे मिलते जा रहे थे, कॉर्बेट अलर्ट होके चलते जा रहे थे। बाद में वो निशान ऐसे इलाके में आ गए जहां छोटी छोटी झाड़ियां ही थी। कॉर्बेट को लग रहा था उन्होंने अभी वाला शॉट तो मिस कर दिया है, लेकिन इस टाइग्रेस को घाव तो हैं, लगता है ये पुराने घाव हैं जो उन्होंने गोली मारी थी और इस टाइग्रेस का खून काफी बह रहा है, इसका मतलब ये ज्यादा दूर नहीं जा पाएगी। लेकिन एक कॉर्बेट समझ चुके थे कि अब वो टाइग्रेस बहुत ही गुस्से में है, ऊपर से लोग चिल्ला रहे हैं इसलिए भी चिड़चिड़ा रही है, गोली लगी हुई है, पूरी तरह से अलर्ट होगी और जो भी उसके नजदीक जाएगा उसका परिणाम भुगतेगा। अब पीटर बोलते हैं कि कोई भी शिकारी हो, चाहे वो मैं हूं चाहे वो कॉर्बेट हो, उनको ये पता होता है कि सही वक्त पर बंदूक धोखा दे देती है, उसके शॉट मिसफायर कर जाते हैं। तो कॉर्बेट रुके, अपनी .275 राइफल को खोल के देखा कि बंदूक की गोली सही है ना, और बंदूक का लॉट और गोली का लॉट नया वाला है ना, जो अभी अभी उन्होंने मेंटन से खरीदा था। अब वापस गोली प्रॉपरली सेट करके बंदूक उन्होंने बंद कर दी और फिर आगे बढ़ने लगे अलर्ट होके। अब वो झाड़ियों का कवर एक घनी झाड़ियों के झुरमुट में जा रहा था, जिसे कि कॉर्बेट ने ब्रैकन बोला है।
वो कमर कमर तक की हाइट की झाड़ियां थी। कॉर्बेट जानते थे कि अगर टाइग्रेस इन झाड़ियों के अंदर है तो वो उनके कदमों की आहट को सुन रही है। अब कॉर्बेट झाड़ियों के किनारे किनारे चलते रहे ताकि ज्यादा आवाज ना हो। हालांकि कॉर्बेट को यकीन था कि टाइग्रेस लेफ्ट या राइट दोनों तरफ हो सकती है, लेकिन उन्होंने देखना जारी रखा एकदम सामने सीधे। वो साइड विजन से दोनों तरफ निगाह रख रहे थे, लेकिन उनके पास गलती करने के लिए एक सेकंड से भी कम का समय भी नहीं था। अगर टाइग्रेस आती तो उन्हें एक जगह निगाह रखनी होती, क्योंकि इधर सावधानी हटी और उधर दुर्घटना घटी। अब करीब तीन गज की दूरी बची थी उस झाड़ी से, तभी कॉर्बेट को झाड़ी में कुछ हरकत दिखाई दी और ये हरकत हुई थी टाइग्रेस के अपने कदम पीछे करने से, क्योंकि वो कूदने की तैयारी में थी Jim Corbett के ऊपर। आधे सेकंड के अंदर कॉर्बेट ने पॉइंट टू सेवन फाइव की गोली उस टाइग्रेस के कंधे के अंदर उतार दी। इमीडिएटली दूसरा शॉट भी मार दिया। दोनों शॉट सही जगह पे लगे। पहले ने उसकी बॉडी को चीर दिया और दूसरे शॉट ने टाइग्रेस की गर्दन को चीर दिया। अब कॉर्बेट के गढ़वालियों ने उस टाइग्रेस को उठाया, पहाड़ी के ऊपर ले गए और कॉर्बेट ने उसकी खाल उतारी। जब खाल उतारी तो उन्हें मालूम चला कि उनके छह गोलियों में से कौन कौन सी गोली लगी और कहां लगी। तो कॉर्बेट की पहली गोली टाइग्रेस के बॉल एंड सॉकेट जॉइंट के अंदर घुस गई थी। इस झटके की वजह से टाइग्रेस बेहोश हो गई थी, उसके पैर काम नहीं कर रहे थे और जाके अटक गई थी बांज के पेड़ में। और जो गोली मारी थी वो थी सॉफ्ट नोज निकल इनकेज्ड। अब यहां पर पीटर बोलते हैं कि सॉफ्ट नोज निकल इनकेज्ड, इस तरह की गोली में जो लेड भरा होता है एक निकल के जैकेट के अंदर होता है। ये गोली इसलिए बनाई जाती है कि ये बंदूक के बैरल से आसानी से निकले और जहां पर निशाना मारे वहां खतरनाक तरीके से मारे और ज्यादा से ज्यादा नुकसान करे। और ये गोली पैदा करती है मशरूम इफेक्ट, और ये मशरूम इफेक्ट किसी भी बड़े जानवर के ब्रेन पर असर डालता है। अब इनकी जो गोली थी जो कि सॉफ्ट नोज थी, वो जाके उस टाइग्रेस के बॉल एंड सॉकेट जॉइंट पर टकराई थी और उससे जो मशरूम इंपैक्ट पैदा हुआ था उसने टाइग्रेस के ब्रेन पे झटका मारा था और वो बेहोश हो गई थी। लेकिन जब वो सरकते सरकते जमीन पर गिरी थी तो झटके से उसकी बेहोशी टूट गई थी, वो होश में आ गई थी, लेकिन अभी भी आधी नींद में थी। अब जो दूसरा हवाई शॉट मारा था कॉर्बेट ने, जब वो गिर रही थी वो मिस कर गया था। अब तीसरा शॉट इन्होंने जो मारा था जब वो करीब 400 गज की दूरी पर थी वो मिस कर गया था, जब वहां पर धूल उड़ी थी। अब जो चौथा शॉट मारा था जब वो 60 गज की दूरी पर थी और Jim Corbett को जब लगा था, क्योंकि धूल उड़ी थी, उन्हें लगा शॉट मिस हो गया है, वो मिस नहीं हुआ था, वो उसके अंदर घुसा था, आर पार निकल गया था, क्योंकि बीच में कोई हड्डी नहीं आई थी।
इसलिए धूल उड़ी थी। पांचवें और छठे शॉट ने उस टाइग्रेस की जान ले ली थी। जब उस टाइग्रेस की खाल उतारी जा रही थी तो कॉर्बेट ने देखा बहुत सारे साही के कांटे उस टाइग्रेस के दाएं पैर में लगे थे। यही वजह थी कि वो बड़े जानवरों का शिकार नहीं कर पा रही थी और बन गई थी man Eater. अब तल्ला देश man Eater को मारने के तीन दिन के बाद कॉर्बेट नैनीताल में थे और फिर पहुंचे अल्मोड़ा, जहां उनका सम्मान हो रहा था। और यहां पर डिप्टी कमिश्नर बेंस ने डूंगर सिंह की बहुत तारीफ की कि वो कॉर्बेट के साथ गया और कॉर्बेट की मदद की। तो दोस्तों, इस तरह से खत्म हुई कहानी तल्ला देश man Eater की। हमारी अगली कहानी होगी चौगढ़ टाइगर्स। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best. Vande Mataram.